फ्रेंड्स, हमारी आज की युवा पीढ़ी देश के भविष्य की कर्णधार है, वहीं भविष्य के नेशन बिल्डर्स भी हैं। इसलिए आज की युवा पीढ़ी पीढ़ी को एम्पावरिंग करने का मतलब है भारत के भविष्य को एम्पावर करना। इसी सोच के साथ 2022 के बजट में education sector से जुड़ी पाँच बातों पर बहुत जोर दिया गया है। पहला, यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ क्वालिटी education. हमारी शिक्षा व्यवस्था का विस्तार हो, उसकी क्वालिटी सुधरे और education sector की क्षमता बढ़े, इसके लिए अहम निर्णय लिए गए हैं। दूसरा है स्किल डेवलपमेंट। देश में डिजिटल स्किलिंग इकोसिस्टम बने। इंडस्ट्री 4.0 की जब चर्चा चल रही है तो इंडस्ट्री की डिमांड के हिसाब से स्किल डेवलपमेंट हो, इंडस्ट्री लिंकेज बेहतर हो, इस पर ध्यान दिया गया है। तीसरा महत्वपूर्ण पक्ष है अर्बन प्लानिंग और डिजाइन। इसमें भारत का जो पुरातन अनुभव और ज्ञान है उसे हमारी आज की शिक्षा में समाहित किया जाना आवश्यक है। चौथा अहम पक्ष है इंटरनेशनलाइजेशन। भारत में वर्ल्ड क्लास विदेशी यूनिवर्सिटियाँ आए, जो हमारे औद्योगिक क्षेत्र हैं, जैसे गिफ्ट सिटी है, वहाँ फिनटेक से जुड़े संस्थान आए, इसे भी प्रोत्साहित किया जाए। पांचवां महत्वपूर्ण पक्ष है एवीजीसी, यानी animation, visual effects, gaming, comic. इन सभी में रोजगार की अपार संभावनाएँ हैं। एक बहुत बड़ा ग्लोबल मार्केट है।
इसे पूरा करने के लिए हम भारतीय टैलेंट का कैसे इस्तेमाल बढ़ाएं, इस पर भी उतना ही ध्यान दिया गया है। ये बजट नई नेशनल education पॉलिसी को जमीन पर उतारने में बहुत मदद करने वाला है।